चलिए बिना देरी किए क्लास को आगे को हम शुरू करते हैं। अठारह सौ अट्ठावन का भारत सरकार अधिनियम जो है वो आता है। इससे पहले एक महत्वपूर्ण घटना होती है अठारह सौ सत्तावन में भारत की, जिसको अंग्रेजों के खिलाफ पहला एक संगठित विद्रोह कहा जाता है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। जैसे तैसे करके अंग्रेजों ने उस क्रांति को दबा दिया, फूट डालो शासन करो राज की नीति को अपनाते हुए। हालांकि इस विद्रोह ने अंग्रेजों के होश उड़ा दिए, उनके तोते उड़ गए कहते हैं ना जिसको, उस तरीके के हो गए। उनको लगने लगा कि अब सत्ता निकल ही जाएगी हाथ से। बड़ी मुश्किल से उन्होंने सत्ता बचाई। उसके बाद उनको समझ में आया कि भारत के ऊपर शासन करना अब किसी कंपनी के बस का नहीं है और लोग कंपनी के शासन को स्वीकार नहीं करेंगे, इसलिए भारत में सरकार, ब्रिटिश सरकार वो अपना पूरा कंट्रोल रखे तो ज्यादा बेहतर होगा। इसीलिए अठारह सौ अट्ठावन का जो अधिनियम है वो लेकर के आया जाता है और इस अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम ने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को कंप्लीटली समाप्त कर दिया और भारत का जो हस्तांतरण है सत्ता का वो British Crown के पास चला गया। इस अधिनियम को भारत के शासन को अच्छा बनाने वाला अधिनियम भी कहा जाता है। तो यहां से क्वेश्चन जो है प्रारंभिक परीक्षा में या एमसीक्यू टाइप के एग्जाम में बन सकता है कि कौन सा ऐसा अधिनियम है जिसको भारत के प्रशासन को अच्छा बनाने वाला कहा जाता है, या कौन से अधिनियम के माध्यम से भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो गया। तो ये अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम है। इसके अंतर्गत कुछ प्रमुख प्रमुख चीजें हुई। तो सबसे पहला चीज हुआ कि भारत का जो शासन था अब वो डायरेक्ट चला गया वहां की जो महारानी विक्टोरिया है उनके पास चला गया। वहां पर महारानी ही है, उनका ही शासन चलता है। वो जन जंतर जब तक जिंदा है, जब तक है जान, जब तक है जान, तब तक अपनी सीट पर वो बैठे रहते हैं, छोड़ते नहीं है। तो महारानी विक्टोरिया के हाथ में वो शासन चला गया, ईस्ट इंडिया कंपनी का खात्मा हो गया। अब जो भारत का गवर्नर जनरल होता था, जिसको आप देखोगे अठारह सौ तैंतीस के एक्ट में बताया गया था, बनाया गया था उस पद को, उसको नाम परिवर्तित करके उसका बना दिया गया वायसराय, भारत का वायसराय। तो अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम पहला ऐसा अधिनियम था जिससे वायसराय का पद सृजित हुआ, नाम चेंज हुआ और पहला वायसराय कौन बना? लॉर्ड कैनिंग। ये भारत के पहले वायसराय बने। इसके साथ साथ इस अधिनियम में एक सबसे प्रमुख चीज जो हुई वो ये हुई कि भारत के एक राज्य सचिव के नाम से एक नया पद बनाया गया। ठीक है, पहले केवल गवर्नर जनरल होता था ना भारत का, उसको तो वायसराय में परिवर्तित कर दिया, लेकिन एक और पोस्ट बनाई गई भारत का राज्य सचिव, जिसके पास क्या था, संपूर्ण पावर थी। किस चीज के लिए? भारत का जो प्रशासन है उसको संभालने, उसको कंट्रोल करने, उसका काम करने की कंप्लीट पावर, पूरी की पूरी शक्ति चली गई भारत के राज्य सचिव के पास। अब भारत के राज्य सचिव, क्योंकि प्रशासन संभालना है, प्रशासन संभालना कोई हंसी खेल की बात नहीं थी, उसके लिए मदद लगती है। तो उस मदद के लिए एक पंद्रह सदस्य परिषद का भी गठन, गठन जो है यहां पर किया गया। हालांकि ये पंद्रह सदस्य परिषद जो थी ये केवल सलाहकारी थी, ठीक है, बाध्यकारी नहीं थे, इसके निर्णय बाध्यकारी नहीं थे, केवल सलाह देने के लिए, सहायता देने के लिए बनाई गई। अब इसके बाद अगला एक्ट आता है अठारह सौ इकसठ का अधिनियम।
क्यों? वो इसलिए लाना पड़ा क्योंकि अंग्रेजों को यह समझ में आ गया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जैसा कदम फिर से उठाया जा सकता है, और अठारह सौ अट्ठावन में जो हमने अधिनियम लाए उससे भारतीय कोई इतने संतुष्ट नहीं नजर आए। तो भारतीयों को झुंझुना पकड़ाना जरूरी था, उनको यह दिखाना जरूरी था कि भारतीयों के साथ अंग्रेज मिलकर के काम कर रहे हैं और भारतीय लोग भी सत्ता में भागीदारी कर रहे हैं। तो 1861 का अधिनियम जो है वो लेकर के आया गया। उनको सरकार को यह समझ में आ गया कि भारतीयों का सहयोग लेना आवश्यक है भाई, अगर भारतीयों का सहयोग नहीं लोगे तो ईस्ट इंडिया कंपनी को फिर से दोबारा से भगा दिया जाएगा, विद्रोह होगा और इस बार ब्रिटिश कंपनी की जैसे या ब्रिटिश सरकार जो है उस पर नियंत्रण नहीं पा पाएगी। इसीलिए क्या किया गया, जो कानून बनाने की प्रक्रिया है उसमें भारतीय प्रतिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत हुई। वायसराय उनकी जो विस्तारित परिषद थी उसमें गैर सरकारी सदस्यों के रूप में कुछ सदस्यों को नामांकित करने का अधिकार दिया गया, ठीक है। और इसमें सबसे पहले जो लॉर्ड कैनिंग है, जो भारत के पहले वायसराय थे, उन्होंने अठारह सौ बासठ के अंदर तीन भारतीयों को इसके अंतर्गत नामांकित किया, जिनको कौन थे ध्यान रखिए कि बनारस के राजा थे, पटियाला के महाराजा थे और सर दिनकर राव थे। इनको भारत, इनको जो है विधान परिषद में नामांकित किया। किसने? लॉर्ड कैनिंग ने। पहली बार इस तरीके की व्यवस्था भारत में हुई। अब यह दिखाया जाने लगा कि हाँ भारतीय लोग भी सत्ता में भागीदार हैं। और ब्रिटिशर्स बड़े चालाकी से ये चाहते थे कि कोई भी गलत काम हो तो उसका ठीकरा भारतीयों पे फोड़ दिया जाए कि देखो है ना, your Indians also representing in our council, है ना, this decision was not made by us, हमारे द्वारा नहीं बनाएगा, ये तुम भारतीयों ने ही तुम्हारे ऊपर इस तरीके का शासन बनाया है। उनको इस चीज की जरूरत इसलिए पड़ी ताकि वो लांछन भी भारत पर लगा सके कि अगर कोई गलत काम हुआ तो लोगों को बोल सके कि देखो तुम्हारे इंडियंस भी तो थे साथ में, इनकी सहमति से ये काम हमने किया है तो ये बुरा नहीं है। इस तरीके से एक झुंझुना पकड़ाने के लिए इस तरीके की चीजें प्रारंभ हुई। लेकिन ये लास्टली देखोगे तो भारतीयों के लिए फायदेमंद साबित हुई, क्योंकि भारतीयों को कम से कम प्रतिनिधित्व तो मिलने लगा। इसके साथ साथ एक और व्यवस्था थी, अगर हम बात करें जो आपने 1833 में जो देखा ना कि केंद्रीयकरण बिल्कुल चरम पर पहुंच गया था, उस केंद्रीयकरण को समाप्त कर दिया गया। अब भारत में एक बार फिर से विकेंद्रीयकरण यानी डिसेंट्रलाइजेशन प्रारंभ हुआ। आपको याद होगा 1773 के एक्ट में मैंने आपको एक बना करके दिखाया था कि बंगाल, मद्रास और आ, आ, बंगाल, मद्रास और बंबई, ये तीनों प्रेसिडेंसियां बराबर थी, लेकिन 1773 के एक्ट के माध्यम से इनकी संरचना इस तरीके से हो गई थी, ठीक है, कि ये बंगाल हो गया था और बंगाल के बाद ये मद्रास और ये बंबई, ये इसके अधीन हो गई थी। अब दोबारा से इस व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया और एक बार फिर से ये वाली व्यवस्था ले आए गए जिसमें मद्रास, बंबई और बंगाल को बराबर कर दिया गया। उन प्रेसिडेंसी उसको जो विधायी शक्तियां जो उनसे छीन ले गई गई थी उनको दोबारा से दे दी गई और विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत हुई। अब आपसे सवाल में यह आ जाएगा कि भारत में विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया किस समय प्रारंभ हुई, कौन से एक्ट के माध्यम से शुरू हुई, तो 1861 का अधिनियम आपको बोल देना है। अब इसके साथ साथ आपको एक चीज समझना है, एक और प्रमुख चीज थी, लॉर्ड कैनिंग ने एक व्यवस्था शुरू की थी जिसको हम पोर्टफोलियो प्रणाली कहते हैं। तो अठारह में लॉर्ड कैनिंग ने पोर्टफोलियो प्रणाली प्रारंभ की थी। पोर्टफोलियो प्रणाली के तहत विभागों का बंटवारा किया जाता है, जिस तरीके से आज आप देखते हो कि भारत में प्रधानमंत्री और उसकी जो मंत्री परिषद है तो अलग-अलग मंत्रियों को अलग-अलग विभाग मंत्रालय दिए जाते हैं। इसी तरीके से मंत्रालयों का विभागों का बंटवारा किए जाने की व्यवस्था थी पोर्टफोलियो प्रणाली, जिसमें एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक विभाग दिए जाने की भी व्यवस्था थी, ताकि ज्यादा अधिक लोगों की आवश्यकता ना पड़े, एक ही व्यक्ति कई सारे विभागों को समझ ले। अठारह में लॉर्ड कैनिंग ने इसको शुरू किया था। 1861 के अधिनियम के माध्यम से इसको क्या कर दिया गया, मान्यता दे दी गई। एक और सबसे प्रमुख चीज भी आज के समय में आप देखते हैं, नाम सुनते हैं, अध्यादेश, ऑर्डिनेंस, यानी कि जब संसद का सत्र, संसद के किसी सदन का सत्र जो है, आ, किसी सदन का सत्र ना चल रहा हो, तो ऐसे में कानून बनाने, व्यवस्था बनाए रखने, दिन प्रतिदिन के शासन को जारी रखने के लिए सरकार क्या करे, अध्यादेश का सहारा लेकर के आती है। तो वो अध्यादेश का प्रारंभ जो हुआ वो इसी एक्ट के माध्यम से हुआ। जो वायसराय है उस वायसराय को ये पावर दे दी गई कि भाई अगर आपातकालीन कोई परिस्थिति है तो आप ऐसे में आपकी जो काउंसिल है उसकी मंजूरी के बिना, उसकी संस्तुति के बिना आप अध्यादेश जारी कर सकते हैं और वो अध्यादेश कानून के जैसे ही भूमिका अदा करेगा। अधिकतम अवधि इसकी छह माह रहेगी। वर्तमान में इसकी अधिकतम अवधि छह महीने छह हफ्ते होती है। ठीक है, तो भारत में अध्यादेश का प्रारंभ जो है इसी एक्ट के माध्यम से किया गया, वायसराय को यह शक्ति दी गई।